उत्तरप्रदेश पंच्याच चुनाव को लेकर सरगर्मिया तेज हो गई है आज यानि दो माज को सभी जिलो की आरक्षन सूची भी जारी हो रही है इसके लिए जनता और संभावित प्रतियाश्यों में उत्साह देखने को मिल रहा है इसे बीच हम आपके उता दें कि कीवल 650 रुपे से लेकर 4000 रुपे तक के खर्च कर आप उमिदवार बन कर इलेक्शन लड़ सकते हैं अगर काफिला निकालने के लिए गाड़ी उपर होने वाले खर्च या समर्थकों और कारेकरताओं पर उड़ाई जाने वाली रक्म को छोड़ दें तो प्रतियाश्यों केवल 650 रुपे से लेकर 4000 रुपे में भी चुनाव लड़ सकते हैं राजे के निर्वाचन आयूग से मिले ब्योरे के मताबिक ग्राम पंचायत में चुनाव लड़ने वाले प्रतियाश्यों केवल इन दो जगहों पर पैसे खर्च करने होते हैं एक नामंकन पत्र और दूसरा जवानत राश्यों आपको बता दें कि निर्वाचन आयूग ने सभी बदो के प्रतियाश्यों के लिए खर्च सीमा पहले ही तैकर रखी है अगर निर्वाचन आयूग ते ने जानकारी दी है कि सभी प्रतियाश्यों जो भी खर्च करते हैं उस पर कड़ी नज़र रखी जाएगी साथी चुन प्रतियाश्यों में ये संशोधन लागू रहेगा इसके अलावा प्रतियाश्यों को नाबंकन दाखिल करते समय अपनी संपत्ती के बियोरे के साथ आपराधिक प्रेस्ट भूमी, हाउस टैक्स और अलग से किसे भी तरह की बकायदारी का विवरन भी देना होगा बताया ज सभी सुचनाओं की खुद ही घोषणा करेंगे। बेरो रपोर्ट, खबर अभी तक.